मनसुख दिन रात अलग अलग लड़कियों का नाम जपते रहते हैं।
अरे लड़की सुन तो तेरा नंबर क्या है?
अंकल अभी तो आपका नंबर है, अर्थी बुक कर लो अपने लिए।
अरे अभी तो मैं जवान हूँ लड़की, सफेद बालों पे मत जा।
मनसुख राम को लड़कियां छेड़ने की गलत आदत थी। पत्नी बहुत पहले गुजर गई थी, जिसके बाद मनसुख खुले बैल की तरह हो गए। जहां दिखी नारी वहां लाइन मारी। <laughs> मनसुख राम के पड़ोसी सोनी जी के यहाँ नई बहू आई, नाम था कल्याणी।
अरे वाह बेटा कल्याणी, तेरे आते ही घर में खुशी खुशी हो गई है बेटा।
अरे माँ जी जलेबी खाओ, बात मत करो, बोलने से खुशी को नजर ना लग जाए। जैसे मोहल्ले की हर लड़की पे मनसुख की नजर थी, वो कल्याणी को भी बुरी नजर से देखता है। एक दिन कल्याणी छत पे मिर्ची सुखाने जाती है। दूसरे छत पे खड़ा मनसुख गाना गाने लगता है।
उफ उफ मिर्ची, हाय हाय मिर्ची, देखे तो तुझे लग जाए मिर्ची।
कल्याणी को लगता है कि यूं ही गा रहे हैं शौकिया तौर पर, पर ये तो होता ही रहता है। एक दिन कल्याणी आंगन में पौधों को पानी दे रही होती है।
फूल हूँ गुलाब का चमेली का न समझना, आशिक हूँ मैं आपका सहेली का न समझना।
कल्याणी को ये बात बहुत अजीब लगती है, क्योंकि शायरी बोलते वक्त मनसुख उसी की तरफ देख रहा था। वो अंदर जाती है और अपनी सास को कहती है, ये जो हमारे पड़ोसी हैं।
अरे दूर रहना उससे।
हाँ दूर ही रहूंगी, पर ये थोड़े अजीब नहीं है?
अरे अजीब आवारा ठरकी पता नहीं क्या क्या आदमी है वो। हर लड़की पर नजर डालता है वो। उसकी उम्र की वजह से कोई उसे कहता नहीं, बाकी उसे आसपास रखना भी नहीं चाहिए।
अरे पर ऐसे थोड़ी ना चलेगा, एफआईआर करवा देनी चाहिए। हवालात में हवा और लात खाएंगी तो समझ जाएंगे।
अरे यही तो दिक्कत है ना समाज की, जिसके साथ दिक्कत होती है उसको भी समाज गुनहगार समझता है। लड़की अगर बोल दे कि फलाने ने मुझे छेड़ा है तो कुछ लोग तो ये कहने लगते हैं कि लड़की की भी रजामंदी होगी ही।
ये तो है, पर कुछ तो करना ही पड़ेगा।
नहीं बेटा कुछ मत कर, जबरदस्ती हम किसी से लड़ेंगे नहीं। हमारा परिवार इज्जतदार परिवार है, कीचड़ में जाएंगे तो हम भी तो गंदे हो जाएंगे ना।
लेकिन सासू माँ कीचड़ में जाए बिना गंदगी कैसे साफ होगी?
अरे बेटा, मैं तो यही कहूँगी कि तू नई बहू है। अपना रुतबा बना बाकी औरतों में। अपनी समझदारी से, अपने काम से, इन चक्करों में मत पड़ बेटा।
बहू सास की बात ना चाहते हुए भी मान लेती है। और कई ऐसे मौके आते हैं जब मनसुख बहू पर उल्टे कमेंट्स करता है। जैसे एक दिन जब बहू छत पर सफ़ाई कर रही होती है तो मनसुख छत पे आकर गाना गाने लगता है।
तेरा ध्यान किधर है, तेरा हीरो इधर है, तेरा हीरो इधर है।
मेरा ध्यान तो आपकी हरकतों पे ही है। थोड़ा आप भी ध्यान दो कि क्या कर रहे हो आप।
अरे बहुत तीखी हो और मुझे मिर्ची पसंद भी है। अरे वाह!
बुढ़ाओ कहीं के। बहू वापस अपने कमरे में नीचे चली जाती है। वो किसी को बताती नहीं है कि आज मनसुख ने उसे क्या कहा, ताकि घर में टेंशन ना हो। एक दिन बहू घर के बाहर रोड पर ठेले वाले से सब्ज़ी खरीदने जाती है। भैया, प्याज के भाव कम करो ना, बिना प्याज काटे ही रुला दोगे वरना। तभी बहू की नज़र मनसुख पर पड़ती है, जो वहाँ से गुजर रही एक लड़की को देखकर कहता है।
शीशी भरी गुलाब की पत्थर पे फोड़ दूँ, तेरे लिए तो जाने मन जीना भी छोड़ दूँ।
लड़की सहम जाती है। उसकी उम्र शायद अठारह उन्नीस साल की रही होगी। बहू ने जब ये देखा कि मनसुख ने इतनी छोटी उम्र की लड़की को तंग किया है तो वो घर में जाके अपने पति से कहती है, तुम्हारा पड़ोसी मनसुख।
अरे बहुत नीच आदमी है।
अरे कुछ करते क्यों नहीं उसका?
अरे मैं क्या करूँ?
पड़ोस में गंदगी है, हटानी तो पड़ेगी ना। मेरा साथ दोगे?
दूँगा लेकिन करना क्या है? हम फंसेंगे तो नहीं ना?
डरो मत, अच्छे काम करने से डरना नहीं चाहिए। उस दिन कल्याणी अच्छे से तैयार होती है और मनसुख के घर जाती है।
अरे वाह, आज तो घर में चाँद उतर आया है।
आपकी शायरी, आपके गाने मुझे यहाँ खींच लाए। शाम को मेरे पति और सास घर पर नहीं रहेंगे। आप मेरे घर आ सकते हैं चाय पीने।
अरे <laughs> ज़रूर ज़रूर, मुझे पता था तुम समझदार हो, पर इतनी जल्द मुझे पसंद करने लगोगी <laughs> ये नहीं सोचा था।
चाय पे इंतज़ार रहेगा। मनसुख शाम को कल्याणी के घर चला जाता है। आप बेडरूम में बैठिए, वहाँ चाय पियेंगे।
अरे वाह, बेडरूम में चाय।
मनसुख हंसता हुआ बेडरूम में जाता है और वहां का नजारा देख के घबरा जाता है। वहां पर मोहल्ले की वो सारी लड़कियां खड़ी हैं जिनको आज तक मनसुख ने छेड़ा था। कल्याणी भी बेडरूम में जाके दरवाजा अंदर से बंद कर लेती है। अब बेडरूम से सिर्फ डम डम डिशम डिशम की आवाज आती है और बीच बीच में मनसुख की चीखें भी सुनाई देती हैं।
अरे माफ़ कर दो बिटिया। अरे नहीं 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 अरे डंडे से नहीं अरे अरे लग जाएगी अरे
बेडरूम का दरवाजा खुलता है और मनसुख की हालत एक लुटे फटे कौवे जैसी हो जाती है। किए की सजा तो मिलनी ही थी आपको, लेकिन आपकी और आपसे ज्यादा हमारी इज्जत का भी ख्याल रखना था, इसलिए इस बार शांति से धर धर के धरना किया हमने आपकी। अगर जरूरत पड़ी तो बाहर जुलूस भी निकाल सकते हैं।
आप ऐसी गलती नहीं करूँगा मुझे माफ़ कर दो।
बहू मनसुख को बाहर छोड़ने जाती है। मनसुख अपने घर की तरफ बढ़ता है। वैसे आपको चाय कैसी लगी? मनसुख अपने दुखते गाल पे हाथ रख के कहता है।
कड़क।